हेलो बच्चों, तो जेईई मेंस 2024 की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक क्वेश्चन लेके आया हूं जो जेईई मेंस 2024 में अप्रैल 9 को शिफ्ट फर्स्ट में पूछा हुआ था। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, बट इसमें कुछ कॉन्सेप्ट लगेंगे जिसकी वजह से बच्चों को दिक्कत आ रही है। आप इस क्वेश्चन को एक बार पढ़िए क्या पूछ रहा है। The correct order of basic strength of pyrrole, pyridine और पिपरीडीन के बीच में। basic strength का ऑर्डर पूछ रहा है pyrrole, pyridine और पिपरीडीन के बीच में, ठीक है। इनके बीच में हमें basic strength का ऑर्डर पूछ रहा है। तो basic strength हम कैसे डिफाइन करेंगे? तो basic strength जो हम डिफाइन करते हैं वो लुईस के कॉन्सेप्ट से डिफाइन करते हैं। लुईस के, लुईस एसिड और लुईस बेस आप लोगों ने पढ़ा होगा। लुईस एसिड क्या होता है? डोनर ऑफ लोन पेयर, जो लोन पेयर का डोनेट करता है उसको हम लोग बोलते हैं लुईस बेस। और जो लुईस एसिड होता है वो क्या होता है? Acceptor of lone pair, acceptor of lone pair. तो बस आप ध्यान से सुनो, तो बेस कौन होगा? जो अच्छा डोनर हो लोन पेयर का, वो हमारा अच्छा बेस कहलाएगा। तो आप एक बार pyrrole के स्ट्रक्चर को देखो, pyrrole का स्ट्रक्चर आप देखो, ये है, यहाँ नाइट्रोजन हो गया, ये हो गया डबल बॉन्ड और नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर, ठीक है। आप इसके स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो तो ये हो गया pi bond sigma bond lone pair, sigma bond lone pair, sigma bond pi bond, फिर pi bond sigma bond pi bond. तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो ये आपको क्या दिख रहा है? पाई बॉन्ड दिख रहा है, ये सिग्मा दिख रहा है, ये पाई दिख रहा है, ये सिग्मा दिख रहा है, ये लोन पेयर दिख रहा है, ये सिग्मा दिख रहा है। तो आप ध्यान से देखोगे तो आपको pi sigma lone pair, pi sigma lone pair के बीच में क्या दिख रहा होगा? कंजुगेशन दिख रहा होगा, जिसकी वजह से ये जो लोन पेयर है नाइट्रोजन के ऊपर जो लोन पेयर है वो फ्री नहीं है, वो बॉन्डिंग में चला जा रहा है, जिसकी वजह से वो अच्छा डोनर नहीं है, नॉट, नॉट गुड डोनर, ये अच्छा डोनर नहीं है। क्लियर है? अब ध्यान से देखो, अब हम लोग pyridine पे ऊपर आते हैं। pyridine का, pyridine के पास भी नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, लेकिन आप इसके स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो। pyridine के, pyridine का जो स्ट्रक्चर है, इसका जो नाइट्रोजन है के ऊपर जो लोन पेयर है वो कंजुगेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। सबसे बड़ी बात है, आप ध्यान देखो, पाई सिग्मा पाई, देखो आप यहाँ से फिगर में देखो, इसमें pi sigma pi सिग्मा पाई, देखो सिग्मा पाई, तो ये नाइट्रोजन जो है का लोन पेयर ये कंजुगेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, ये इजीली क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है। तो ये एक तरह से हम बोल सकते हैं कि गुड डोनर है, ठीक है ये। लेकिन इसका जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज है। क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज है। देखो एक सिग्मा, दो सिग्मा, एक लोन पेयर, तो ये क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज है। अब आते हैं पिपरिडीन पे। आप पिपरिडीन के स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो, ये है, ये है पिपरिडीन का। अब इसका जो लोन पेयर है इधर पे कुछ है ही नहीं, तो कंजुगेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। लेकिन इसका जो लोन पेयर है वो क्या है, sp3 हाइब्रिडाइजेशन। और आपको GOC में बताया जाता है कि sp2 जो होता है मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, negativity of sp2 is more than electronegativity of sp3, और इसके से ज़्यादा होता है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑफ sp। तो sp का सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, फिर उसका आता है sp2 का, फिर आता है sp3 का। तो अगर मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है तो उसके ऊपर लोन पेयर क्या होता है, स्टेबल होता है। यानी कि ये नाइट्रोजन जो pyridine का जो नाइट्रोजन है, ठीक है, ये जो pyridine का नाइट्रोजन है वो क्या है, sp2 है, यानी कि ये इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, और इलेक्ट्रोनिगेटिव के ऊपर निगेटिव चार्ज यानी कि लोन पेयर स्टेबल है, तो यानी कि ये स्टेबल है, ये उतना अच्छे से नहीं जाएगा। और यहाँ पे क्या है, sp3 है, ये इलेक्ट्रोनिगेटिव लेस है, और लेस इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट के ऊपर लोन पेयर थोड़ा सा अनस्टेबल होता है, वो इजीली देना चाहता है, तो यानी कि ये इजीली दे देगा। और ये अगर सबसे इजीली दे रहा है तो ये गुड डोनर हो जाएगा, और गुड डोनर है तो अच्छा बेस हो जाएगा, गुड बेस हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा बे-, अच्छा बेस कौन सा होगा, pyridine होगा। पिपरिडीन तुम्हारा क्या होगा, सबसे अच्छा बेस होगा। उसके बाद pyridine होगा, उसके बाद सबसे कम जो होगा वो किसका होगा, pyrrole का होगा। pyrrole जो है वो सबसे लेस बेसिक होगा, ठीक है। तो होप सो ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है। अगर ये स्ट्रक्चर दिया है तो ठीक है, नहीं दिया होगा तो आपको ये तीन स्ट्रक्चर जो हैं ये आपको याद रहने चाहिए। एग्जाम में हो सकता है क्वेश्चन में डायग्राम ना दे, अगर डायग्राम नहीं दिया तो उस केस में आपको डायग्राम याद आना चाहिए। तो होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऐसे ही और क्वेश्चंस के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए। धन्यवाद।